Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। neet 2020 की एग्जाम के दिन इस बार क्या चेंजेस देखने को मिलेंगे उसके बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। एनटीए के नोटिस के अकॉर्डिंग 13 सितंबर 2020 को होने वाली नीट की एग्जाम के Admit card exam date से 15 डेज पहले रिलीज कर दिए जाएंगे। इसका साफ सा मतलब यह है कि neet 2020 के Admit card 30 अगस्त 2020 तक रिलीज हो जाएंगे और आप इसको N T A NEET dot nic dot in की वेबसाइट से लॉगिन करके डाउनलोड कर सकते हैं। एनटीए द्वारा एक कॉपी आपके मेल पर भी भेजी जाएगी, आप वहां से भी प्रिंट कर सकते हैं। अब हम बात करें कि इस बार एग्जाम के दिन क्या-क्या चेंजेज होंगे, तो इस बार सबसे बड़ा चेंजेज है वो ये है कि आपको क्वेश्चन पेपर के साथ फेस मास्क और ग्लोव्स मिलेंगे, वो आपको एग्जाम के दौरान लगाकर रखने हैं और एग्जाम ख़त्म होने के बाद एग्जाम हॉल के बाहर उसको डस्टबिन में डाल देना है। एग्जाम के दौरान वहाँ पर आपको सैनिटाइज़र भी अवेलेबल होगा, उससे आपको अपने हैंड सैनिटाइज करने हैं। इसके अलावा एग्जाम सेंटर तक आपको अपना फेस मास्क लगाकर जाना है। इसके साथ साथ आप अपना ग्लोव्स और सैनिटाइज़र भी ले जा सकते हैं। दूसरा और बड़ा चेंजेज यह है कि आपको टाइम स्लॉट के अकॉर्डिंग एंट्री मिलेगी ताकि एग्जाम सेंटर पर क्राउड से बचा जा सके। ये टाइम स्लॉट आपके Admit card पर लिखा होगा, एग्जाम सेंटर पर उसी टाइम स्लॉट के अकॉर्डिंग आपको एंट्री मिलेगी। exam day के दिन आपको एग्जाम सेंटर पर अपना Admit card, फोटोग्राफ लेकर जाना है, फोटोग्राफ अटेंडेंट सीट पर वहां पेस्ट करना है। इसके अलावा आपको एक ओरिजिनल फोटो आईडी कार्ड भी लेकर जाना है। इसके साथ ही फेस मास्क, ग्लोव्स और सैनिटाइजर भी ले जा सकते हैं अपना। वैसे ये एग्जाम सेंटर पर भी अवेलेबल होंगे। इसके अलावा इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स बिल्कुल भी अलाउ नहीं है, मेटल डिटेक्टर के द्वारा चेकिंग की जाएगी। नेक्स्ट पॉइंट ये है कि ड्रेस कोड आपको स्ट्रिक्टली फॉलो करना है। जो इंफॉर्मेशन बुलेटिन में बता रखा है ये पिछले साल की तरह ही है, इस बार ड्रेस कोड में कोई चेंजिंग नहीं है। एक सबसे बड़ा और इम्पोर्टेंट चेंजिंग ये है कि इस बार आपको सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करके रखना होगा, अन्यथा आपको बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा। जो भी इंस्ट्रक्शंस चेंजिंग होगी आपको Admit card पर लिखी होंगी। neet 2020 की एग्जाम कैसे कंडक्ट करवाई जाए इसके लिए एम्स के एक्सपर्ट द्वारा एक एसओपी तैयार की जा रही है। उसी एसओपी के अकॉर्डिंग जो चेंजिंग करवाई जा रही है वो ही मैंने यहाँ आपको बताया है। इसके बारे में और कोई अपडेट मिलेगी तो मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी नई अपडेट के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद।